गर्मियों के मौसम में कुछ ऐसा snacks खाने का मन करता है जो ऑयली ना हो और टेस्टी और चटपटा बहुत हो। तो भाई अगर आपका भी मन करता है तो आप ये वाली recipe बना के रख लीजिए। इस snacks को बनाने के लिए हमने लिया है murmura और साथ में लिए हैं पाँच से छः पापड़। पापड़ को हमें भूनना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक मसाला तैयार करेंगे। एक खलबट्टे में हमने लिया आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, साथ में थोड़ा सा काला नमक भी लिया है और सात आठ लहसुन की कलियाँ हैं। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से कूट लेना है, एकदम बढ़िया सा इस तरीके से हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इसे बढ़िया से कूट के रेडी कर लिया है। और तीखी वाली मिर्ची जो है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन ये जो snacks है वो थोड़ा सा तीखा चटपटा ही अच्छा लगता है, तो मैंने यहाँ पर तीखी वाली लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। अब एक कढ़ाई में हमने थोड़ा सा तेल लिया है और इसमें हम सबसे पहले पापड़ को भून लेंगे। तो मैं यहाँ पर पापड़ को तेल में फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे गैस पर भी भून के इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं होगा। ये देखिए, इस तरीके से पापड़ को हमें अच्छे से भून लेना है या फिर आप इसे माइक्रोवेव भी कर सकते हैं। बट मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाला था तो मैंने सोचा चलो इसी में भून लेती हूँ। तो सारे ही पापड़ हमने भून लिए हैं, उन्हें साइड में रख दिया है। जो एक्स्ट्रा तेल है वो हटा दिया है, बस एक चम्मच तेल रखा है। इसमें हम डाल देंगे थोड़े से करी पत्ते। तो बहुत ज़्यादा ताम झाम या बहुत ज़्यादा मसाले वगैरह इसमें नहीं डालने हैं। करी पत्ते को हल्का सा भूनेंगे और फिर ये जो तैयार किया हुआ मसाला है वो हम इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए हमें हल्का सा भून लेना है, जिससे कि जो मसालों और लहसुन का कच्चापन है वो निकल जाए। इसे थोड़ा सा और फ्लेवरफुल बनाने के लिए मैंने इसमें हींग डाली है थोड़ी सी। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा भूनने के बाद हमें इसमें ऐड कर देना है murmura और बस इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते जाएंगे मुरमुरे पे बहुत अच्छा सा येलो कलर भी आ जाएगा। और इसे इसी तरीके से एकदम धीमी आंच में लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक आपको भून लेना है, जिससे आपकी जो murmura है वो बढ़िया से क्रंची हो जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें बढ़िया सा कलर भी आ गया है और मैंने इसे लगभग पाँच मिनट तक धीमी आंच में भूना है। और ये देखिए बढ़िया सा क्रिस्प हो गया है। आप इसे हाथ से दबा के चेक भी कर सकते हैं। अब लास्ट में हम क्या करेंगे, जो पापड़ हमने भून के रखे थे वो इस तरीके से हमें तोड़ के डाल देने हैं, जिससे कि मीडियम साइज़ के टुकड़े हो जाएं, बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं और ज़्यादा बड़े भी नहीं।
और इसको थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर। आप चाहें तो इसकी जगह चाट मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। बस बाकी के कोई भी मसाले हम इसमें नहीं डाल रहे हैं। आप चाहें तो इसमें मूंगफली के दाने भी ड्राई रोस्ट करके डाल सकते हैं, जिससे कि ये थोड़ा सा और भी बढ़िया लगेगा। आप चाहें तो इसको थोड़ा सा और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें नमकीन भी डाल सकते हैं। घर में जो भी नमकीन हो वो एक कटोरी के जितनी डाल दीजिए। बट मैं यहाँ पर इसे बहुत ही हेल्दी तरीके से बना रही हूँ तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं डाल रही हूँ, आप चाहें तो डाल सकते हैं। तो बस पापड़ डाल के अच्छे से मिला दिया है। आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं और आपका कुछ ऑयली खाने का मन नहीं होता है और कुछ चटपटा खाने का मन है तो आप इस रेसिपी को बना करके ले जाइए या फिर आप इसे घर में भी बना करके कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं और इसे चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो गर्मियों में इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा।